23 जन्वरी 1897 भारतिय यतिहास का वो खुश्णुमा सूर्योद है जब जानकीनात पोस और प्रभावती देवी के घर उस बालक ने जन लिया जो आगे चल कर अंग्रेजी हुकूमत के सूर्यास्त के सबसे महत्व पूर्ण महानायकों में से एक बनने वाले थे बच्पन से मेघावी रहे नीताजी सुभाश चंद्र पोस स्वामी निवेकानंत के आदर्शों और विचारों से प्रभावित थे इंग्लिंड में सिविल सेवा में चौथा स्थान प्राप्त करने वाले नियताजी सुभाश चंद्र पोस ने जलियावाला बाग नर्समहार से दुखी होकर सिविल सेवा से त्याग पत्र दे दिया यहीं से आजादी के संघर्ष में नेताजी सुभाष चंद्रपोस का प्रवेश हुआ और भारत आते ही वो गांधी जी से प्रभावित होकर कॉंग्रिस में शामिल हो गए और सविने अवग्या आंदोलन से जुड़ गए 1923 में नेताजी सुभाष चंद्रपोस युवा कॉंग्रिस के राष्ट्रे अध्यक्ष और बंगाल कॉंग्रिस के सचिव बनी 1925 में राष्ट्रवादी गतिवित्यों यानी सीधे शब्दों में कहें तो आजादी की लड़ाई लड़ने के जुर्म में नेताजी सुभाष चंद्रपोस को मांडले जेल भेज दिया गया 1927 में जेल से बाहर आते ही कॉंग्रिस ने उनको महासचिव बनाया और यही से पंडित जवाहलाल नहरू और नेताजी सुभाष चंद्रपोस की युवा जोड़ी जल्दी ही भारतवश में लोगप्रिय हो गई और इनसे नकेवल कॉंग्रेस बलकि आजादी के आंदूलन को भी गति मिली नेताजी सुभाष चंद्रपोस और पंडित नहरू दोनों युवा कॉंग्रिसी पून स्वराज के पक्ष में थे यही कारण है कि दोनों युवा निताओं ने 1928 में डुमिनियन स्टेटर्स के प्रस्ताव का विरोध किया 1931 में नेताजी सुभाष चंद्रपोस को फिर जेल भेजा गया लेकिन जेल की सलाखे भारत मा के इस बहादुर बेटे के इरादों को कमजोर नहीं कर सकती थी 1938 में नेताजी सुभाष चंद्रपोस कॉंग्रिस के राश्ट्रिय अध्यक्ष पने 1941 में नेताजी सुभाष चंद्रपोस देश से निकलने में काम्याब रहे और उन्होंने विदेशी जमीन से भारत मा की आजादी की लड़ाई लड़ने के लिए आजाद हिंद फोज की स्थापना की जिसके ब्रिगेड के नाम उन्होंने महात्मा गांधी, पंडित नहरू और मौलाना आजाद के नाम पर रखे विदेशी जमीन से दिल्ली चलो का नारा देते हुए उन्होंने अपने प्रियर नेता को राश्ट्रपिता के नाम से संबोधित करते हुए आजादी की लड़ाई में उनका आशिरवाद मांगा, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूगा का नारा भले ही नेता जी ने विदेशी जमीन से दिया था, लेकिन इस नारे ने भारत में आजादी की लड़ाई लड़ रहे युवाओं में फर पूर जोश भरने का काम किया आज नेता जी हमारे बीच नहीं है लेकिन देश प्रेम और भाईचारे के उनके आदर्श एवं विचार आज भी हमारा मार्ट दर्शन कर रही है हम सब को मिलकर युवाओं के चहेते नेता जी के सपनों का भारत बनाना है यही उस महानायक सच्चे देश प्रेमी को सही माईनों में शद्धांजली होगी जैहिंद